Hello dear learners, PG is here and welcomes you in PG Point. देखिए, आज की इस वीडियो में जब आपको क्वेश्चन पेपर ना आ रहा हो तब कैसे सॉल्व करना है, क्वेश्चन पेपर में आपको क्या गलतियाँ नहीं करनी है इंस्ट्रक्शंस पढ़ते समय, आप एग्जाम हॉल में एंट्री करें उसके बाद का आपका क्या प्रोसीजर होना चाहिए, जब भी आप अपने आंसर को लिखें तो किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इस तरीके से संबंधित जो भी छोटी से छोटी बातें हैं जो आपको कोई नहीं बताता है वो हम आपको आज के इस वीडियो में बताना चाहेंगे। उससे पहले हम चाहेंगे कि आप एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। साथ में हमारा Instagram account PG point official के नाम से है, आप हमें वहाँ पे भी जुड़ सकते हैं। हमारा एप्लीकेशन PG Point के नाम से है, इंस्टॉल कर सकते हैं for B.Ed notes, for B.Ed application PDFs। ठीक, PG Point के नाम से हमारा TELEGRAM CHANNEL है, वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। ठीक है, आइए शुरू करते हैं आज का आपका वीडियो। सबसे पहले तो जब भी आप एग्जाम हॉल में जाएंगे तो आपको दस बातों का कुछ ध्यान रखना होगा। क्या होंगी वो दस बातें, उनका जो आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले check the area near your table, अपने टेबल के आसपास का एरिया चेक करो, वहाँ पर कहीं कोई कागज़ वागज पड़ा हो, ऐसा कोई पेपर वेपर पड़ा हो, उसको तुरंत हटा दीजिए, है ना। क्योंकि कभी कभी क्या होता है वो पेपर आप आपका नहीं होता है, फिर भी एग्जामिनर की अगर चेकिंग लग जाती है तो वो फिर नुकसानदेह होता है। ठीक, आपसे बगल वाला आपका पड़ोसी कह रहा है हमको स्केच दे दो, पेन दे दो, पेंसिल दे दो, रबड़ दे दो, कोई ज़रूरत नहीं है आपको अपना स्टेशनरी आइटम देने का पड़ोसी को, ज़्यादा व्यवहार नहीं कमाएंगे आप, इससे आपका समय भी वेस्ट होगा और अगर टीचर ने क्लास में देख लिया तो हो सकता है उस पर विवाद भी हो जाए, तो इसलिए ऐसा कोई कार्य आप नहीं करेंगे। आपको अपने समय का मैनेजमेंट कर लेना है पहले ही। टाइम का मैनेजमेंट, आपके पास दो घंटे हैं, जितने भी घंटे आपको एग्जाम के लिए मिल रहे हैं उस उन घंटों के हिसाब से आपको अपने क्वेश्चंस के हिसाब से डिवाइड कर लेना है सेक्शंस को। स्पीड और राइटिंग दोनों मेंटेन करके चलना है। ऐसा नहीं है कि आप इतना घसीटा मार लिख करके चले आओ कि राइटिंग ही एकदम ख़राब हो गई, पता चले जी के आगे एकदम ऐसे ऐसे गुड को लिख दे, अरे बढ़िया जल्दी लिखना है ऐसे लिख दो, है ना, बहुत थोड़ा सा स्टार्टिंग में ऐसे लिख दो। अब पता चले आप इतनी स्पीड बना दो कि जी के आगे समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा है, वो घसीटा वाली एकदम राइटिंग नहीं लिखनी है। कोशिश करिए, क्या कह रहे हैं मैं, कोशिश करिए कि आप एक सीक्वेंस में पेपर करिए। बहुत बच्चे क्या करते हैं, पहले लॉन्ग आंसर कर देते हैं फिर शॉर्ट आंसर करते हैं। तो मेरी एक आपसे राय ये है कि आप सीक्वेंस में पेपर करो। अब बहुत बच्चे कहेंगे क्या मैम पहले लॉन्ग नहीं कर सकते, तो आपका जो मन है आप पहले वो आंसर कर सकते हैं, लेकिन the way कह सकते हैं कि एक तरीका, जिस तरीके से आप आंसर करो वो एक अगर सीक्वेंस में ऐसा अच्छा लगता है कि भैया पहले लघु हैं तो पहले लघु उत्तरीय करो, फिर दीर्घ हैं तो फिर दीर्घ उत्तरीय करो, इस तरीके से पेपर करो। उसके बाद में स्केचिंग करिए आप, ब्लैक स्केच, ब्लू स्केच का यूज़ कर सकते हैं, हाईलाइटर का यूज़ कर सकते हैं। किसी भी क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, किसी से कोई क्वेश्चन पूछना नहीं है। अगर आप पूछने के चक्कर में पड़ोगे आपका टाइम वेस्ट होगा। ज़रूरी नहीं है कि आपके बगल वाला, सामने वाला, पीछे वाला, दाएँ वाला, बाएँ वाला, ऊपर वाला, नीचे वाला आइंस्टीन बैठा हो। आप एग्जाम टाइम पे खुद ही आइंस्टीन हैं। आप ये मान के चलिए आगे पीछे ऊपर नीचे दाएँ बाएँ बगल वाले आठों दिशाओं वाले वो सब आपसे एकदम बिल्कुल उनको कोई ज्ञान नहीं है। आप ऐसे मान के चलिए आप अपने कमरे में अकेले परीक्षा देने आए हैं। इस तरीके का व्यवहार रखिए। फाइव मिनट आप अपने कॉपी का रिवीजन ज़रूर करिएगा। लेकिन उसके अलावा कुछ चीज़ें जो आपको ये भी मैं बता दूं कि क्या-क्या लेकर जाना है आपको। आप अपने एग्जाम हॉल में जा रहे हैं पेपर देने तो क्या-क्या चीज़ें लेकर के जानी है। एडमिट कार्ड आपने रख लिया होगा, जो आप जिस बॉक्स में रखिएगा वो बॉक्स आप ट्रांसपेरेंट वाला लीजिए लीजिएगा, पेपर बैग। उसके बाद में आईडी प्रूफ यानी कि एक आधार कार्ड, अपनी एक फ़ोटो ले लीजिएगा। ब्लैक ब्लू पेन जो भी आप यूज़ करते हो, जेल यूज़ करते हो या डॉट यूज़ करते हो, वैसे आ, कोशिश करो कि जिससे आपकी राइटिंग अच्छा है, हालांकि वो यूज़ करो, लेकिन ऐसा माना जाता है कि बॉल पॉइंट पेन ठीक रहता है ज़्यादा। हम्म स्केच पेन का यूज़ कर सकते हैं आप चीज़ों को हाईलाइट करने के लिए। पेंसिल, रबड़ यानी कि इरेजर, शार्पनर और स्केल, ये सब आपको लेकर के जाना है। हाईलाइटर भी लेकर के जाना है अगर हो तो, नहीं तो कोई ब्लैक स्केच से आप हाईलाइट कर सकते हैं। उसके बाद में जब भी आप अपने एग्जाम हॉल में पहुँचे तो, तो आपको क्या सबसे पहले करना है, जो है आपको इंस्ट्रक्शंस अच्छे से पढ़ने हैं सारे, क्वेश्चन पेपर के भी, आंसर कॉपी के भी, और उसी के बेसिस पे टाइम मैनेजमेंट कर लेना है। ठीक, अब आइए हम समझते हैं कि जब आप जा रहे हो पेपर करने तो आपको क्या-क्या काम करना है सीरियल वाइज। सबसे पहले आप अपने क्वेश्चन पेपर को पूरा पूरा पढ़ लो, पूरा पेपर पढ़ो आराम से पाँच मिनट। ये मत सोचो कि हम क्या करने जा रहे हैं, पाँच मिनट आप पूरा दीजिए अपने क्वेश्चन पेपर को पढ़ने का। क्वेश्चन पेपर को पढ़ते समय ही आप ये डिसाइड कर लो कि आपको किस सेक्शन को कितने घंटे देने हैं। क्या कहा? किस सेक्शन को लिखने में कितने घंटे देने हैं। और आप उस क्वेश्चन को टिक कर लो जो क्वेश्चन आप करना चाहते हैं। जैसे कभी-कभी क्या होता है, आपको चार क्वेश्चन दिए होंगे, वहां पर मान लो आपको एक क्वेश्चन करना होगा, या कहीं पे छह क्वेश्चन दिए होंगे वहां पे तीन। अरे मतलब मैं एग्जाम्पल बता रही हूँ, जैसे आपको चार लॉन्ग दिए उनमें से एक करना है, तो आप उन चारों को पढ़ो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ और सोचो कि कौन सा क्वेश्चन करना है। उस क्वेश्चन को आप पहले ही मार्क कर लो कि हाँ दूसरा करना है, फिर दोबारा दिमाग लगाने की उस पर आवश्यकता नहीं है।
और उसके बाद में ये आप तुरंत डिसाइड करो कि हमको कौन सी भाषा में अपने पेपर को देना है। किसी के कहने पर कोई प्रेशर नहीं आपके ऊपर होना चाहिए। Prefer a language in which you feel comfortable. आप अगर हिंदी में बहुत अपने आप को सहज महसूस कर रहे हैं तो हिंदी भाषा का चयन कीजिए। इंग्लिश भाषा में अपने उत्तर को लिखने में सहज महसूस कर रहे हैं तो इंग्लिश भाषा में अपना पेपर करके आइए। कॉपी को लिखने से पहले ही आप सबसे पूरी कॉपी में क्या कर लेंगे, इकट्ठे मार्जिन कर लेंगे। मार्जिन का मतलब हमने कहा जैसे मान लीजिए कि ये आपका पेपर हो गया, मतलब पेज हो गया, तो सबसे पहले एक लाइन ऐसे और एक लाइन ऐसे आप मार्जिन they लेंगे, ठीक। उसके बाद में अब आपको जब सब डिसाइड कर लिया कौन सा क्वेश्चन करना है, कितने घंटे किस क्वेश्चन को या किस सेक्शन को देना है, तब आपको आपको अपना क्वेश्चन पेपर को लिखना स्टार्ट करना होगा शुरू से। जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का पोर्शन होगा उसको आप हाईलाइट करेंगे सभी आंसर्स में, लेकिन कब करेंगे ये काम, एंड में, पहले नहीं पता चले हाईलाइटिंग के चक्कर में पड़ गया आंसर छूट गया लॉन्ग, ये नहीं करके आना है। हेडिंग्स के लिए आप स्केच पेन, स्पार्कल पेन का यूज़ कर सकते हैं। एक बात आपको हमेशा स्मरण में रखनी है, रेड और ग्रीन का प्रयोग किसी हालत में नहीं करना है। हेडिंग्स आपको बोल्ड में लिखनी है। बोल्ड का मतलब मैम हमने कहा जैसे मान लीजिए ये आपका पेपर की लाइन्स है तो दो लाइन्स का यूज़ करो। जैसे मान लो लिखना है कि दर्शन क्या है, तो आप यहाँ पर लिखो दर्शन दो लाइन में, फिर यहाँ से आप अपना आंसर ऐसे करके ऐसे करके लिखना शुरू करो। इस तरीके से आप चीज़ों को कर सकते हैं। उसके अलावा मैम किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, हमने कहा पेपर कैसे सॉल्व करें, एक बहुत बड़ा आप लोगों के माइंड में आती हैं ये चीज़ें। तो आ, मेरे अनुसार अगर मैं अपनी राय रखूं आपके सामने तो एक सीक्वेंस में करिएगा। कुछ बच्चे क्या करेंगे, पहले शॉर्ट हेडिंग डाल देंगे, दो क्वेश्चन शॉर्ट के कर लेंगे, फिर लॉन्ग की हेडिंग डाल लेंगे, एक क्वेश्चन लॉन्ग का कर लेंगे, फिर शॉर्ट की हेडिंग डाल देंगे, फिर तीन क्वेश्चन लॉन्ग शॉर्ट के कर देंगे, फिर लॉन्ग की हेडिंग। ये किचिर पिचिर नहीं करनी है। एक बार में पूरा पेपर सीक्वेंस में कोशिश करो कि सॉल्व। अगर लॉन्ग कर रहे हो तो फिर पहले लॉन्ग कर लो, अगर शॉर्ट कर रहे हो तो फिर पहले शॉर्ट कर लो। ये आपका तरीका होना चाहिए। मैम जब हमको क्वेश्चन ना आए तब हम क्या करें, छोड़ के चले हैं? हमने कहा बोलो तो हम आपको आपके पड़ोसी की कसम दे दे, कोई भी बच्चा हमारे PG Point का पेपर में क्वेश्चन छोड़ करके नहीं आएगा। फिर मैम हम क्या कहानी लिख करके आएंगे? हमने कहा नहीं। हमने कहा आपने इतना पढ़ा है, मान लो आपने आपने दर्शन के विषय में पढ़ा है, प्रश्न में आया शैक्षिक दर्शन क्या है, अब आपको नहीं पता कि क्या है, लेकिन आपको ये पता है कि हाँ ये टॉपिक हम लिख सकते हैं। आप दर्शन को ही लिखो और अपने शब्दों में इस कदर लिखो कि अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर पाओ उसको, है ना। लेकिन अगर सोचो कि आप छोड़ाओगे तो छोड़ो नहीं। हो सकता है मान लो आपका प्रश्न पाँच नंबर का है, एग्जामिनर ने सरसरी नज़रों से देखा कि हाँ बच्चे ने लिखा है, थोड़ा हाईलाइट वाईलाइट करके दो नंबर दे दिया। अगर आप ये क्वेश्चन छोड़ देते तो क्या ये दो नंबर भी मिल पाते हैं आपको? नहीं। तो इसलिए प्रश्न ना आए जब, तब भी आपको प्रश्न को सॉल्व करना है। चरित्र नहीं लिख करके आना है कि यो यो हनी सिंह का गाना माल टम टम मणिक टम टम, पता नहीं कौन कौन सा टम टम लिख करके चले आओ। ये सब चरित्र नहीं करना है। आंसर का मतलब आंसर लिख करके आइएगा, जेन्युइन चीजें लिख करके आइएगा, कहानी बनाने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, क्या क्या लेकर जाएं ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। सबसे जो ज़रूरी बात होती है एक एग्जाम क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने की, वो होती है कि आप उसके इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ें, केयरफुली पूरा, कि कौन से सेक्शन से कितने क्वेश्चन करने हैं, कितने नंबर का है। टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाए तो आपका पेपर छूट सकता है। पेपर छूटे ना, इसलिए टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। आप अपने टाइम को मैनेज करके चलिएगा। फ्लो चार्ट्स का प्रयोग अगर कर पाइएगा तो ज़रूर करिएगा। जैसे जैसे हमने कहा कि निरौपचारिक शिक्षा औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा से मिलकर के बनी होती, तो मैम कैसे लिखेंगे इसको? हमने कहा जैसे एक फ्लो चार्ट आप ऐसे करके बना लो, एक बादल ऐसे बना दिया, यहाँ पर लिखो निरौपचारिक शिक्षा, ठीक, फिर उससे संबंधित ऐसे दो बादल बना दो, यहाँ पर लिख दो औपचारिक शिक्षा, यहाँ पर लिख दो आप अनौपचारिक शिक्षा। लो बन गया आपका फ्लो चार्ट। देखने में आंसर भी अच्छा लग रहा है। एग्जामिनर ने कहा अरे वाह बच्चा तो PG Point से लगता पढ़ के आए, समझ रहे हो, अपना भी नाम रोशन करो हमारा भी करो, है ठीक है भाई। क्वेश्चंस में हेडिंग्स का इस्तेमाल करो। मैम ना आती हूँ तो क्या करें, हमने कहा ज़बरदस्ती करिए। हेडिंग्स का इस्तेमाल, मैम अगर हेडिंग नहीं बनानी आती तो क्या करें, हमने कहा क्वेश्चन से ही हेडिंग बना लो। जैसे क्वेश्चन में कहा गया कि शिक्षा का अर्थ क्या है, अब मैम हमको तो हेडिंग ही नहीं आती, हमने कहा पहली हेडिंग बना लो शिक्षा का अर्थ, क्या हेडिंग बना लोगे, शिक्षा का अर्थ, ठीक। दूसरी, अब ये हो गई मेन हेडिंग आपकी। सब हेडिंग्स का मतलब होता है उसके अंतर्गत आने वाली हेडिंग्स। जैसे शिक्षा का अर्थ क्या है, तो आप पहले लिख दो सर्वांगीण विकास से, दूसरा लिख दो नैतिक विकास से, तीसरा लिख दो सामाजिक विकास से। इस तरीके से आप हेडिंग्स, इनको जो छोटी छोटी हेडिंग्स बनाओगे ना उसको हम कहते हैं सब हेडिंग्स। राइटिंग करते समय भूल से भी आप रेड और ग्रीन ना स्केच ना पेन किसी का प्रयोग नहीं करिएगा, ठीक। रिवीजन जरूर करिएगा, ये नहीं कि आप आखिरी तक लिखते ही जा रहे हो, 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 एग्जामिनर आया और कॉपी घसीट के चल दिया। तो ये काम आपको नहीं करना है। बाद में आप सेंटर से निकल के गाली दे रहे हो, दो मिनट भी नहीं दे सकता था, यह बड़ा काबिल बनने, पता नहीं क्या समझता है अपने आप को। ये सब आपके मुंह से बिल्कुल भी अभद्र भाषा का प्रयोग होना। सेंटर पे जाओ तो लगे कि बीएड वाले बच्चे पेपर देने आए, समझ रहे हैं आपको, लगे कि टीचर्स एग्जाम देने आए हैं। हम तो आपको टीचर्स ही कहते हैं ना शुरू से, आपको पता है। आप हमारे लिए अगर बीएड कर रहे हैं तो टीचर्स हैं अभी से ही। तो सेंटर पे किसी भी प्रकार की आपको अभद्रता, किसी भी प्रकार का दुर्व्यवहार, एग्जामिनर आ रहा है या जिन टीचर की ड्यूटी लगी है उनको भला बुरा कहना, है ना, बहुत सारे बच्चे कमेंट्स करते हैं, ये सब चीज़ें आपको हरकतें ऐसी नहीं करनी है। टीचर मतलब टीचर लगे कि आप हैं, एक बहुत अच्छे मायने में बहुत अच्छे तरीके से पेपर दे करके आइएगा। उसके बाद में एक काम और करना है कि जैसे मान लो आपकी ये कॉपी है, बहुत बच्चे क्या करते हैं, सोचते हैं कि ये वाला आंसर हम बाद में लिख देंगे तो लो ये वाला पन्ना छोड़ दें, फिर आगे वो क्या करते हैं, पन्ना पलट के आंसर अपना लिखना आगे के शुरू कर देते हैं। सोचते हैं कि इस वाले पन्ने में हम आखिरी में आंसर लिख लेंगे। आखिरी में होता क्या, घंटी बज जाती है, कॉपी छिन जाती है, पेपर टीचर लेकर के चला जाता है। ऐसी कंडीशन में ध्यान रहे, अगर आपकी एग्जामिनर कल को कॉपी नहीं चेक करेगा तो आप हाई कोर्ट नहीं जा सकते हैं। इसलिए ये काम नहीं करना है कि खाली पन्ना छोड़ दो और आगे लिखने लगो। बाद में अगर ये पन्ना खाली छूट गया तो हो सकता है कि उसके आगे की कॉपी आपकी ना चेक हो। आपने चाहे जितने लॉन्ग आंसर किए हो, आप उसके लिए कोर्ट केस नहीं कर सकते हैं, कोई भी आप आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए कोई भी पेज ध्यान रहे कि ब्लैंक नहीं छूटना चाहिए आपका, ठीक है। उसके अलावा चूंकि समय कम होता है तो आप एक बार अपने एग्जामिनर, आपके जो भी वहाँ पर इन्विजिलेटर हों, जो भी मैम या सर हों, उनसे पहले ही पूछ लीजिएगा मैम बी कॉपी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। मेरा अनुमान है कि csjmu से अगर आप इस बार पेपर देने जा रहे हैं तो नहीं मिलेगी, क्योंकि समय ही इतना कम है, एक ही बच्चा नहीं भर पाएगा। जहाँ पर भी आपको फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी है, यानी कि कॉपी में आप रोल नंबर से लेकर के हर एक चीज़ एकदम ध्यानपूर्वक भरिएगा, ब्लैंक पेज नहीं छोड़िएगा, जो हमने आपको ऑलरेडी अभी चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई सा भी छोटू मोटू सा भी कंफ्यूजन है, so you can comment me in the comment section and I will solve out your doubt. Otherwise you can message me on my Instagram account, that is PG Point official, ठीक है। लास्ट मोमेंट पे आप अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन करके जाइए। हमारे इस PG Point परिवार की तरफ से, मेरी तरफ से आपके लिए बहुत बहुत सारा ऑल द वेरी बेस्ट। बहुत अच्छा एग्जाम करके आइएगा। जब क्वेश्चन ना आए तो भी आपको उसको स्किप नहीं करना है, ठीक है। और एकदम पॉजिटिव माइंडसेट के साथ में जाइएगा और ऐसे वैसे रास्ते का प्रयोग नहीं करिएगा। नॉर्मल जो रास्ता हो भैया वहीं से जाना, और स्पीड स्पीड में specially for boys bike speed speed में करके नहीं जाइएगा। छोटी छोटी बातें हैं, अगर आप इनको फॉलो करते हैं तो विश्वास मानिए कि कहीं ना कहीं बेनिफिशियल होती हैं, ठीक है। बाकी आगे के सेमेस्टर की तैयारी आप इसी चैनल के साथ कर सकते हैं, तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। Again I would like to say very very all the best to all those learners who are going for giving their B.Ed exams. Thank you. Video पसंद आया है तो लाइक करिएगा। कमेंट सेक्शन में हमने आपको अगर ऑल द बेस्ट बोला है तो एक थैंक यू तो आपका भी बनता है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, एग्जाम से आइएगा, कैसा हुआ एग्जाम, उसके रिगार्डिंग आप हमें ज़रूर अपने पॉइंट्स शेयर करिएगा। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।